सुप्रभात छात्रगण, आज मैं औपचारिक पत्र किस प्रकार लिखा जाता है इस विषय पर चर्चा करूँगी। औपचारिक पत्र ऐसे पत्रों की श्रेणी में आते हैं जो सरकारी कार्यालयों के कर्मचारियों, प्रधानाचार्यों, प्रकाशकों, व्यावसायिक संस्थानों के अधिकारियों, दुकानदारों आदि को लिखे जाते हैं। अब आते हैं औपचारिक पत्र के प्रारूप पर। बायां तरफ हमें नाम लिखना है। सबसे पहले नाम, उसके बाद पता, पता के ठीक पश्चात दिनांक, दिनांक के बाद सेवा में। तो सेवा में लिखकर जैसे किसी जल संस्थान अधिकारी को आपको पत्र लिखना है, किसी समाचार पत्र के संपादक को आपको लिखना है या विद्युत बोर्ड के महाप्रबंधक को आपको पत्र लिखना है, वो सेवा में के ठीक नीचे ही आपको लिखना है। अब आते हैं विषय पर। विषय के अंतर्गत दिए गए विषय को सबसे छोटा करके आपको लिखना है। महोदय, महोदया, इस प्रकार के पत्रों में प्रिय, पूजनीय, आदरणीय आदि का स्थान नहीं होता, केवल महोदय या महोदया आदि से ही पत्र शुरू करना चाहिए। सविनय निवेदन यह है कि मैं ऊपरी पते का निवासी हूँ। मुख्य वाक्यांश सविनय निवेदन है कि से वाक्य आरंभ करके अपनी बात जो प्रश्न में पूछी गई है लिखनी चाहिए। इसके बाद हमें पैरा को बदलना है। पैरा को बदल कर हम लिखेंगे, अतः आपसे अनुरोध है कि आप इस विषय पर कोई ठोस कदम उठाएँ। तो यह अंतिम पंक्ति है। इस पंक्ति को लिखकर ही आपको पत्र का अंत करना है। फिर से आते हैं बाएँ तरफ, आपको सधन्यवाद लिखना है बाएँ तरफ, उसके ठीक नीचे भवदीय या भवदीया, ठीक उसके बाद अपना पहला नाम। तो अपना पहला नाम लिखकर ही हम औपचारिक पत्र को यहीं समाप्त कर रहे हैं। धन्यवाद।